बिस्मिल्लाहिरोणान रर्मान ररहीम असलाम अलेकम स्टॉडेंट्स वीडियो शुरू करने से पहले प्रीज शुरू करने से पहले प्रीज सब्सक्राइब मैं चैनल और अक्साइडिंग यूसल वीडियों तो आज की वीडियों जा है न उसमें मैं मुछ ऐसे जीन दाओंगा जो आज मैं आज मैं आपको फाइब ऐसे वर्ड्स बताओंगा जो हम गलत प्रणाउंस करते हैं तो साथ में उनकी एक्स्प्लानेशन भी होगी छीक तो लेट्स स्टार्ट आज वीडियो तो लेट्स गू तो दे फस्ट वर्ड तेर ट्रेगनोमीट्री ये मैंने रॉंगली परनाउंस किया है ट्रेगनोमीट्री इस दे रॉंग परनाउंसियेशन अप थेस वर्ड यह आपको मालू मैं कि यह जिमेट्री एक ब्रांच है जिसके हम triangles को discuss करते हैं तो इसकी सही प्रणाइशन क्या है तो इसकी सही प्रणाइशन है his trigonometry दुपार आप बोल रहा हूँ तो आज से आप ने trigonometry नहीं बोलना क्या बोलंगे trigonometry तो यह हम usually mistake करते हैं अब यह जो है under root यह सबसे ज़ादा गलत बोला जाने वाला वर्ड है काफी टीचर्स, स्टोरेंट्स, सब तकरीबन अल्मॉस्ट एव्रिवन इवन के फिजिक्स, केमिस्ट्री, साइंस के टीचर्स, आर्ट्स के टीचर्स भी अंड़ को फॉलते है तो यह रॉंग वर्ड है, रॉंग परनॉंसियेशन है तो आप बताएं क्यों लेट मी टैल यू एक्स्प्लमेशन, वाई अज बट देखू, स्क्वार रूट का मतलब होता है कि किसी भी नंबर की पावर वन ओवर तू जो स्क्वार रूट, रूट की बात जब भी आती है तो कोई ना कोई पावर होगी स्क्वार रूट means 1 over 2 पावर क्यूब रूट means 1 over 3 पावर फॉर्थ रूट means 1 over 4 पावर and so on ना तेल में, what is the meaning of 1 रूट, which पावर can you tell it, I don't think so गॉजस का कोई meaning नहीं बन रहा, कितनी पावर रूट means 1 over that number, square root and so on तो यह wrong pronunciation हम बोलते हैं square root is the right pronunciation तो आइंदा से आप square root बोले, unroot मुझे मालूम नहीं हो सकते हैं, आपको आदत हो तो try to say square root not under root let's move to the second, third one derivative, this is not derivative यह भी हम गलत नहीं होस करते हैं, derivative again बोल रहां, derivative तो derivative हम usually बोल देते हैं तो अगर आप किसी foreign company या किसी ऐसे PhD doctor को interview दे रहे हूं, तो वो बोलेगा जी what are you pronouncing it so this pronunciation is derivative let's move to the second one hypotenuse, यह हम बोलते हैं, hypotenuse यह नस नहीं है hypotenuse is the wrong one hypotenuse hypotenuse यह राइट परनुटिएशन है so, ज्यादा लंभी वीडियो नहीं है just last word Pythagoras theorem तो this is wrong Pythagoras theorem Pythagoras theorem Pythagoras mathematician ने दिया था तो उसे इसाब से सही word बनेगा Pythagorean theorem again, Pythagorean theorem चीक है so, these are the five words usually तो बहुत सारे हैं लेकिन यह कुछ बहुत ज्यादा बोले जाते हैं Pythagoras theorem Pythagoras theorem Pythagoras theorem तो यह आज की वीडियो में बताने का मकसद यह है कि आप सही चीजें सीखें so, thank you very much and last way again please, subscribe my channel अगर वीडियो चीडियों all right let's stay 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 you